हेलो साथियों, नमस्कार। मैं हूं बजरंगी लाल और आप देख रहे हैं Bajrangi Lal UPPCL YouTube channel. तो ये हमारी टी ट्वेंटी सीरीज़ है जिसमें टी मतलब टेस्ट और ट्वेंटी मतलब बीस प्रश्न, जिसमें रोज़ रात नौ बजे हल कराए जाते हैं मेरे द्वारा। ये class U P P C L T G two, U P R V N L T G two, इसके साथ ही L M R C maintainer, Delhi maintainer, उसके अतिरिक्त B H P C L, D R D O और I T I exam के लिए बहुत महत्वपूर्ण होने वाली है। इससे पहले दो क्लासें हो चुकी हैं, अगर आपने वो अभी तक नहीं देखी है तो चैनल की प्लेलिस्ट पर जाएंगे आप, वहाँ टी ट्वेंटी नाम से एक प्लेलिस्ट बनी हुई है और उसमें से आप पुरानी दो क्लासों को भी कर सकते हैं। तो चलिए हम शुरू करते हैं आज की क्लास। और कल हमने कर लिए थे इकतालीस नंबर तक क्वेश्चन, आज करते हैं हम इकतालीस क्वेश्चन से आगे, इकतालीस नंबर प्रश्न से आगे। हाँ, तो कल हमने अपनी जो क्लास का अंत किया था, मतलब क्लास जो समाप्त की थी वो की थी इकतालीस, इकतालीस नंबर प्रश्न पर। इकतालीस नंबर का प्रश्न था डी ओ एल स्टार्टर का पूरा नाम क्या है। तो डी ओ एल स्टार्टर जो है थ्री फेज इंडक्शन मोटर में प्रयोग होता है, ठीक है। और इसका पूरा नाम होता है डायरेक्ट ऑनलाइन स्टार्टर। इसका पूरा नाम क्या होता है? Direct online starter. तो विकल्प नंबर तीन इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। यूँ कहें तो तीन नंबर जो है विकल्प, इसका सही आंसर हो जाएगा डायरेक्ट ऑनलाइन स्टार्टर, ठीक है। अब अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। बयालीस नंबर प्रश्न, बयालीस नंबर प्रश्न है हमारा, तेल ग्रीस। अगला प्रश्न बयालीस नंबर प्रश्न हमारी स्क्रीन पर है। तेल ग्रीस पेंट से लगने वाली आग को, जो आग है उसको कौन सी क्लास की आग के रूप में जाना जाता है? Class B type, class D type, class C type या क्लास ए टाइप। आग और आग के प्रकार चैप्टर फर्स्ट चैप्टर है और उसी का एक टॉपिक है आग और आग के प्रकार। तो मैं यहाँ आपको बता दूं कि आग के चार प्रकार होते हैं, कौन कौन से? ए बी, ए बी, सी और डी। ठोस पदार्थ जो होते हैं उनमें लगने वाली आग क्लास ए की आग कहलाती है, और जो द्रव पदार्थ होते हैं उनमें लगने वाली आग बी श्रेणी की आग या क्लास बी की आग कहलाती है। सी क्लास की जो आग होती है उसे हम गैसों में लगने वाली आग को सी श्रेणी की आग कहते हैं, और विद्युतीय आग, विद्युतीय उपकरणों आदि में लगने वाली आग को क्लास डी प्रकार की आग कहते हैं। यहाँ पर आपसे पूछा गया है तेल, ग्रीस, पेंट, तो ये सारी द्रव हैं और द्रवों में लगने वाली आग को हम कहते हैं। ये सारी चीज़ें क्या है? द्रव। द्रवों में लगने वाली आग कौन सी श्रेणी में आती है? जैसा मैंने आपको बताया, तो जो द्रवों में लगने वाली आग होती है वो आती है क्लास बी प्रकार में। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न क्या है? विद्युत कार्य करने के लिए किस प्रकार के जूतों का प्रयोग किया जाता है?
विद्युत कार्य करने के लिए किस प्रकार के जूतों का कार्य किए जूतों का प्रयोग किया जाता है? जूतों का कार्य नहीं, विद्युत कार्य करने के लिए हम किस प्रकार के जूतों का प्रयोग करते हैं, जूते हम किस प्रकार के यूज करते हैं, ये पूछा गया है यहाँ पर। तो विद्युत कार्य करने के लिए जो जूते प्रयोग में लाए जाते हैं वह होते हैं चमड़े की सोल वाले चमड़े के जूते, या चमड़े की सोल वाले कपड़े के जूते, रबड़ सोल वाले चमड़े के जूते या रबड़ सोल वाले कपड़े के जूते। इस प्रश्न का जो सही आंसर होगा वो होगा रबड़ सोल वाले चमड़े के जूते, विकल्प नंबर सी जिसको कह सकते हैं, या विकल्प नंबर सा या विकल्प नंबर तीसरा, कोई भी नाम दे लीजिए। देखो ये दो हज़ार चौ, दो हज़ार उन्नीस का जो UPPCL का पेपर था उसमें आया था ये प्रश्न डिटो। उसमें क्या था कि विद्युत कार्य करने के लिए किस प्रकार के जूतों का प्रयोग किया जाता है, यहाँ पर सिर्फ लिखा था मोटी, आगे मोटी और लिखा था मतलब मोटी रबड़ सोल वाले चमड़े के जूते। तो आप इस प्रकार से इस प्रश्न को याद कर सकते हैं या लिख सकते हैं अपनी कॉपी में, जो भी कॉपी बना रहे हो। विद्युत कार्य करने के लिए हम किस प्रकार के जूतों का प्रयोग करते हैं, वन लाइनर के रूप में आप लिख सकते हैं, जरूरी नहीं है कि चारों विकल्प लिखें। मोटी रबड़ सोल वाले चमड़े के जूते, ठीक है। अब अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न क्या है, 44 नंबर प्रश्न है, काम के लिए बाईस का चयन किस प्रकार किया जाता है, किस आधार पर किया जाता है। बाईस क्या होती है, तो आपने जो शुरुआती जो चैप्टर है इलेक्ट्रीशियन के, उसमें औजार वाला चैप्टर है, उसमें हम बाईस का प्रयोग करते हैं। बाईस क्या होती है, एक प्रकार का उपयंत्र होता है जिसमें हम किसी भी जॉब को फंसाकर रेती से घिसते हैं, फाइल से घिसते हैं, उसका जो चयन करते हैं हम किस आधार पर करते हैं, ये यहाँ पर पूछा गया है। कब्जे के आकार पर, कब्जे की सामग्री पर, कब्जे के वजन पर या कब्जे की लंबाई पर। तो जो हम बेंच वाइस, इस ये बेंच वाइस है, वाइस कई प्रकार की होती हैं, bench vice, pipe vice. Pipe vice वो वाइस होगी जिसमें पाइप को फंसाया जाएगा, और बेंच वाइस वह वाइस होगी जो हम बेंच पे लगाकर प्रयोग में लेंगे। तो बेंच वाइस का जो चयन करते हैं हम कब्जे के आधार पर, उसका जो जबड़ा होता है ना, जबड़ा, जबड़ा कह सकते हैं या कब्जा कह सकते हैं, उसके जबड़े की चौड़ाई, जबड़े के आकार के आधार पर, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न क्या है, 45 नंबर प्रश्न, एक ब्रिटिश अश्वशक्ति पूछा गया है आपसे, एक ब्रिटिश अश्वशक्ति का मान कितना होता है। एक ब्रिटिश अश्वशक्ति का मान कितना होता है ये आपको बता के देना है, हम नहीं बताएंगे। 500 वाट, 100 वाट, 746 वाट या फिर 735.5 वाट। हम हर एक टेस्ट में एक प्रश्न आपके लिए छोड़ते हैं, तो ये वही प्रश्न है और इस प्रश्न का आंसर भी आप ही को देना है कि एक ब्रिटिश अश्वशक्ति का मान क्या होता है, ठीक है। आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। हमें बहुत अच्छा लगता है जब आप में से कई साथी इस प्रकार के प्रश्नों का आंसर देते हैं, ठीक है। तो ये प्रश्न हम नहीं बताएंगे, काफ़ी सरल प्रश्न है और इसका उत्तर आप ही देंगे, ठीक। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न क्या है, 46 नंबर प्रश्न, इनमें से कौन श्रृंखला परिपथ में समान रहता है? देखो, चालक पदार्थ जो होते हैं उनमें ये सारे गुण पाए जाते हैं, उसमें वोल्टेज भी होता है। चालक पदार्थ में अगर हम वोल्टेज लगाएंगे तो उसमें धारा प्रवाहित होगी, ठीक है। तो इनमें कह रहा है निम्नलिखित में से कौन श्रृंखला परिपथ में समान होता है? विद्युत वोल्टेज, विद्युत धारा, विद्युत वोल्टेज। दो बार एक ही विकल्प को दो बार टाइप हो गया। विद्युत वोल्टेज ना करके यहाँ पर आप विद्युत प्रतिरोध कर सकते हैं, विद्युत प्रतिरोध, ठीक है, प्रतिरोध। और चौथा और अंतिम विकल्प है आवृत्ति। तो श्रृंखला जो परिपथ होता है, जिसको हम अंग्रेजी में सीरीज परिपथ कहते हैं, सीरीज परिपथ में क्या समान रहता है? तो सीरीज परिपथ में करंट समान रहता है, जिसको हम विद्युत धारा कहते हैं। और अगर आपसे पूछ लिया जाए कि समांतर परिपथ, यहीं पे अगर यहाँ श्रृंखला की जगह समांतर लिखा होता, मतलब पैरेलल परिपथ में क्या समान होता है, तो पैरेलल में वोल्टेज समान होता है। क्या समान होता है? वोल्टेज, और करंट भिन्न भिन्न होती है। अब आपसे एक प्रश्न और है, घरों के जो संयोजन किए जाते हैं, घरों में जो कनेक्शन किए जाते हैं वो किस क्रम में किए जाते हैं, कमेंट करके कमेंट बॉक्स में बताइएगा, समांतर क्रम में या सीरीज क्रम में। यहाँ जो आंसर था इस प्रश्न का, छियालीस नंबर प्रश्न का आंसर था विद्युत धारा। श्रृंखला में मतलब सीरीज में क्या करंट सेम रहती है, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, सैंतालीस नंबर प्रश्न, एक वितरण ट्रांसफार्मर वोल्टेज लेवल के आधार पर किस प्रकार का होता है? वितरण ट्रांसफार्मर वोल्टेज लेवल के आधार पर किस प्रकार का ट्रांसफार्म होता ट्रांसफार्मर होता है? मतलब स्टेप अप होता है, स्टेप डाउन होता है, धारा ट्रांसफार्मर होता है, या इनमें से किसी प्रकार का नहीं होता। तो जो एक वितरक ट्रांसफार्मर मतलब जो डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर होता है, जो आपके गांव के, आपकी गली के, आपके मोहल्ले के बाहर लगा होता है, वो ट्रांसफार्मर डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर कहलाता है और वो स्टेप डाउन प्रकार का होता है। किस प्रकार का? Step down. उस ट्रांसफार्मर तक क्या हो रहा होता है, उस ट्रांसफार्मर तक ग्यारह केवी उसकी इनकमिंग साइड पे आ रही होती है, हाई वोल्टेज साइड पे आ रही होती है, और वो ट्रांसफार्मर उस हमें कन्वर्ट करके देता है चार सौ चालीस, चार सौ पंद्रह या दो सौ बीस, दो सौ चालीस, कुछ भी हम कह सकते हैं। एक फेज में नापेंगे तो दो सौ बीस से दो सौ चालीस के बीच होगी, और अगर हम दो फेजों के बीच मापेंगे तो वही चार सौ पंद्रह वोल्ट सप्लाई होगी, ठीक है। तो मुझे उम्मीद है ये प्रश्न आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं अड़तालीस नंबर प्रश्न की ओर। करंट ट्रांसफार्मर, करंट ट्रांसफार्मर अगर कई बार आपसे पूछ लिया जाए सीटी, सीटी का पूर्ण रूप क्या होता है, तो सीटी का पूर्ण रूप होता है करंट ट्रांसफार्मर। किस प्रकार का ट्रांसफार्मर है पूछा गया है यहाँ पर। जो करंट ट्रांसफार्मर होता है, सीटी जो होता है करंट ट्रांसफार्मर, वो किस प्रकार का ट्रांसफार्मर होता है? एक स्टेप अप होता है या स्टेप डाउन होता है या ऑटो ट्रांसफार्मर होता है या रेक्टिफाइड ट्रांसफार्मर होता है। तो करंट ट्रांसफार्मर किस प्रकार का ट्रांसफार्मर होता है ये आपको बताना है। बताइएगा, मैं पानी पी लूँ।
प्रश्न है, करंट ट्रांसफार्मर किस प्रकार का ट्रांसफार्मर होता है? तो करंट ट्रांसफार्मर एक स्टेप अप ट्रांसफार्मर होता है। कैसा ट्रांसफार्मर होता है? Step up. अब करंट ट्रांसफार्मर को जान लीजिए, जैसे मैंने बताया सीटी, अगर आ, किसी प्रश्न में पूछा जाए आपसे कि सीटी का फुल फॉर्म क्या होता है तो आप बताएंगे करंट ट्रांसफार्मर। दूसरा, सीटी मतलब करंट ट्रांसफार्मर का प्रयोग कहाँ होता है? तो करंट ट्रांसफार्मर का प्रयोग होता है सब स्टेशन में। सब स्टेशन में हम कभी दिखा देंगे सीटी कैसा दिखता है, जब हम सब स्टेशन पे जाएंगे तो किसी दिन बता दिखा देंगे। इसका प्रयोग होता है सब स्टेशन में उच्च प्रतिवर्ती धारा को मापने के लिए। एक प्रकार का मीटर होता है, ठीक है। तो जो हाई वोल्टेज मतलब उच्च धारा होती है उसको मापने के लिए हम करंट ट्रांसफार्मर का प्रयोग करते हैं। और इसमें दो वाइंडिंग होती है। प्राइमरी वाइंडिंग जो होती है मोटे तार की होती है, तो ये भी प्रश्न पूछ लिया जाता है आपसे। तो जो प्राइमरी वाइंडिंग होती है वो मोटे तार की और कम टर्न वाली होगी, मोटे तार की कम टर्न वाली होगी। और जो सेकेंडरी वाइंडिंग होगी वह क्या होगी? पतले तार की अधिक टर्न वाली होगी, ठीक है। और इसका प्रयोग उच्च प्रतिवर्ती धारा मापने के लिए किया जाता है, ये हमने बता दिया। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न क्या है? वह विद्युत मोटर जिसमें रोटर और स्टेटर फील्ड दोनों एक साथ घूमते हैं, पता होगा आपको। वह विद्युत मोटर कौन सी है जिसमें रोटर और स्टेटर फील्ड दोनों एक साथ घूमते हैं? थ्री फेज इंडक्शन मोटर कह लीजिए या फिर थ्री फेज प्रेरण मोटर। दूसरा है तीन फेज मोटर, विकल्प सेम है, थ्री फेज प्रेरण मोटर और थ्री फेज मोटर। तीसरा विकल्प है सिंक्रोनस मोटर और लास्ट विकल्प है सर्वात्रिक मोटर। इसको हम यूनिवर्सल मोटर के भी नाम से जाते हैं, जानते हैं, ठीक है। तो वह विद्युत मोटर जिसमें स्टेटर और रोटर फील्ड दोनों एक साथ घूमते हैं वह मोटर होती है सिंक्रोनस मोटर। कौन सी मोटर? Synchronous motor. इस मोटर को हम तुल्यकाली मोटर के नाम से भी जानते हैं, हिंदी में इसका नाम होता है तुल्यकाली मोटर। अधिकांशतः हम प्रयोग में लेते हैं सिंक्रोनस मोटर। और सिंक्रोनस मोटर में स्टेटर फील्ड और रोटर फील्ड को एक साथ लॉक करने के लिए हम किसका प्रयोग करते हैं? अगर ये प्रश्न आ जाए कि सिंक्रोनस मोटर में स्टेटर फील्ड और रोटर फील्ड दोनों को एक साथ लॉक करने के लिए किसका प्रयोग करते हैं, तो डीसी सप्लाई का प्रयोग करते हैं। इसके इसमें दो प्रकार की सप्लाई दी जाती है सिंक्रोनस मोटर में, एसी और डीसी दोनों सप्लाई दी जाती है। इसका जो स्टेटर होता है, जो रुका हुआ भाग होता है, उसको एसी सप्लाई दी जाती है और जो घूमने वाला भाग होता है रोटर, उसको हम डीसी सप्लाई देते हैं, ठीक है। तो सिंक्रोनस मोटर वाला जो प्रश्न था खूब डिटेल में हमने समझ लिया कि स्टेटर फील्ड और रोटर फील्ड दोनों कौन सी मोटर में घूमते हैं, सिंक्रोनस मोटर घूम, में घूमते हैं। इसके अतिरिक्त हमने जाना कि स्टेटर फील्ड और रोटर फील्ड को एक साथ लॉक करने के लिए हम डीसी सप्लाई का प्रयोग करते हैं। सिंक्रोनस मोटर में दो प्रकार की सप्लाई का प्रयोग होता है, एक एसी और एक डीसी। एसी किसको दी जाती है? तो एसी इसके स्टेटर को दी जाती है और डीसी इसके रोटर को। इसके अतिरिक्त एक प्रश्न और बनता है कि वह कौन सी मोटर है जो लीडिंग, लैगिंग और एकक मतलब यूनिटी पावर फैक्टर, मतलब तीनों प्रकार के पावर फैक्टर पर काम करती है, अग्रगामी, पश्चगामी और यूनिटी, तो वह मोटर भी सिंक्रोनस मोटर होगी, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर पचास, और फिफ्टी प्रश्न हमारे इस सीरीज में हो चुके हैं। जब अल्टरनेटर की गति बढ़ाई जाती है तब उसकी आवृत्ति पर क्या प्रभाव पड़ता है? अल्टरनेटर आपने पढ़ा होगा, अल्टरनेटर किस सिद्धांत पर कार्य करता है ये आपको कमेंट करके बताना है, और अल्टरनेटर की जो हम क्षमता मापते हैं वो काय में मापते हैं ये भी आपको बताने हैं। दो विकल्प आपसे हम पूछ रहे हैं, दो प्रश्न और आपको बताने हैं। अल्टरनेटर की गति जब बढ़ाई जाती है तो उसकी आवृत्ति पर क्या प्रभाव पड़ेगा? हम इसके लिए एक सूत्र जानते हैं, एन एस बराबर क्या होता है, वन ट्वेंटी एफ, एक सौ बीस एफ अपॉन पी, ठीक है। तो देखो स्पीड को हम एन एस से प्रदर्शित करते हैं और फ्रिक्वेंसी को एफ से प्रदर्शित करते हैं। इन दोनों में क्या है, समानुपाती का संबंध है। मतलब कि जब हम एन एस को बढ़ाएंगे, स्पीड बढ़ाएंगे तो आवृत्ति भी बढ़ेगी। क्या होगी? आवृत्ति बढ़ेगी, ना कि घटेगी, ना अपवर्तित रहेगी और उपयुक्त में से कोई नहीं। अगर यहीं पे पूछ लिया जाता कि अगर हम अल्टरनेटर की गति बढ़ाते हैं तो उसकी पोल की संख्या पर क्या प्रभाव पड़ेगा, तो ये घटेंगे, मतलब ये एक दूसरे के अनुमानुपाती है, मतलब एक ऊपर है और एक नीचे है। ऐसे समझ लीजिएगा कि अगर सेम होंगे, ऊपर ऊपर होंगे तो जैसा ये बढ़ेगा वैसा ही ये बढ़ेगा, और अगर विपरीत होंगे, ये ऊपर होगा ये नीचे होगा, तो ये बढ़ेगा तो ये घटेगा। ऐसे समझ लीजिएगा, ठीक है। मुझे उम्मीद है ये प्रश्न भी आपकी समझ में आ गया होगा। अगर ज़्यादा टेक्निकल समझ में नहीं आता है तो कि जब अल्टरनेट अल्टरनेटर की गति हम बढ़ाते हैं आवृत्ति भी उसकी बढ़ती है, क्योंकि आवृत्ति और स्पीड में दोनों में समानुपाती का संबंध है। पौनी मोटर का प्रयोग होता है, पौनी मोटर होती है एक, एक प्रकार की, इसका प्रयोग होता है इनमें से एक उपकरण के साथ, ट्रांसफार्मर, अल्टरनेटर, धारा जनरेटर और सिंक्रोनस मोटर। तो पौनी मोटर जो होती है उसका प्रयोग हम करते हैं सिंक्रोनस मोटर में, सिंक्रोनस मोटर में सिंक्रोनस मोटर को स्टार्ट करने के लिए हम पौनी मोटर का प्रयोग करते हैं, ठीक है। विकल्प नंबर चार कह लीजिए और प्रश्न नंबर इक्यावन। अगला प्रश्न है, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है और शायद ही है कोई भाई कर पाए इसको। अंग्रेजी शब्द फैक्ट का पूरा अर्थ क्या है? अंग्रेजी शब्द फैक्ट जो है इसका पूरा अर्थ क्या है? Flexible alternative current transmission system, flexible alternative current transmission system. इसके बाकी जो विकल्प हैं वो दूसरे पेज पे हैं। Fact all current transformer system, frequency all current transmission system और fully all current total control system. तो चार विकल्प हैं, चार में से एक विकल्प सही है और विकल्प नंबर एक ही इसका सही आंसर है, ठीक है। Flexible alternative current transmission system, ठीक है, विकल्प नंबर एक इस प्रश्न का सही आंसर है, flexible alternating current transmission system. अगला प्रश्न देखते हैं, अगला प्रश्न क्या है?
अगला प्रश्न है सिरोपरी लाइन मतलब ओवरहेड लाइन जिसको हम अंग्रेजी में कहते हैं, ओवरहेड लाइनों में त्रुटियों की घटना का प्रतिशत क्या है? त्रुटियां होने की जो घटना होने की त्रुटि है मतलब उसका प्रतिशत क्या है? तो पंद्रह से बीस, छः से आठ, तीस से चालीस या एक से तीन परसेंट। तो ये कितना होता है? ये होता है तीस से चालीस परसेंट। देखिए ये डाटा वाले क्वेश्चन है और इनको आपको याद ही करना होगा, इनमें समझने और समझाने लायक जैसी कोई चीज़ है नहीं। और पूछ लिया जाए, देखो यहाँ पे सिरोपरी लाइन का पूछा गया है, अगर अंडरग्राउंड लाइन का, भूमिगत लाइन का पूछ लिया जाए तो वह दस परसेंट के लगभग होता है। अगला प्रश्न है PCC sorry RCC RCC pole का प्रयोग किया जाता है। आरसीसी पोल का प्रयोग कहाँ पर किया जाता है? तैंतीस से छियासठ किलो वाल्ट में की लाइनों में, या फिर ग्यारह से तैंतीस किलो वोल्ट की लाइन में, ये लाइन है, या फिर छियासठ से दो सौ बीस किलो वोल्ट की लाइन में, या फिर ग्यारह किलो वोल्ट की लाइन में। तो सबसे पहले तो मैं आपको आरसीसी का फुल फॉर्म बता देता हूँ। आरसीसी का फुल फॉर्म होता है रेनफोर्स सीमेंट कंक्रीट। क्या होता है? Reinforce cement concrete, reinforce cement concrete, cement concrete, concrete आप लिख लेंगे कंक्रीट, ठीक। हाँ, तो जो आरसीसी का फुल फॉर्म होता है वो होता है रेनफोर्स सीमेंट कंक्रीट, और इसका प्रयोग होता है ग्यारह से तैंतीस किलो वोल्ट की लाइन तक की लाइनों में बस, ठीक है, ग्यारह से तैंतीस किलो वोल्ट तक की लाइनों में। अगला प्रश्न है फिर ट्रांसमिशन और डिस्ट्रीब्यूशन से, स्टे तार में किस प्रकार का इंसुलेटर प्रयोग किया जाता है? जो स्टे तार, स्टे तार मैं समझा देता हूँ, यदि ये कोई पोल है और उस पर ये यहाँ पर क्रॉस आर्म लगी होती है और इसको यहाँ एक क्लैम्प के द्वारा बांध देते हैं ऐसे, एक तिरछा वायर इसको सहारा देने के लिए लगा होता है, इसको बोलते हैं हम स्टे वायर। स्टे वायर में यहाँ पर दूसरा रंग ले लेता हूँ मैं, यहाँ पर, यहाँ पर कुछ एक इंसुलेटर लगा होता है। इस इंसुलेटर का प्रकार कौन सा होता है? तो ये इंसुलेटर होता है एग प्रकार का। कौन से प्रकार का? Egg type insulator, egg type insulator. Insulator कई प्रकार के होते हैं, pin type insulator, suspension type insulator, निलंबन इंसुलेटर, ये सभी इंसुलेटर के प्रकार हैं। और पूछा गया है कि स्टे तार में कौन सा इंसुलेटर लगता है, तो स्टे तार में एग टाइप इंसुलेटर लगता है, ठीक है। अगला प्रश्न है छब्बीस नंबर प्रश्न, बीआईएस के नियमों के अनुसार छत के पंखे की जमीन से ऊंचाई कितनी होती है? बीआईएस ने कुछ नियम बना रखे हैं जिसके अनुसार जो छत का पंखा होता है वो जमीन से कितनी ऊंचाई पर होता है? टू पॉइंट पचहत्तर मीटर या ढाई मीटर या टू पॉइंट पचहत्तर मीटर, दो बार देख लिए, एक ही विकल्प दो बार टाइप हो गया है हमसे, और वन पॉइंट फाइव मीटर, ठीक है। इसका जो सही आंसर है टू पॉइंट पचहत्तर मीटर है, ठीक है, टू पॉइंट पचहत्तर मीटर। अगला प्रश्न है, तार के मानक गेज की सीमा क्या होती है? तार का जो मानक गेज होता है, जिसको हम स्टैंडर्ड वायर गेज के नाम से भी जानते हैं, तो उसका मानक गेज जो होता है उसकी सीमा, उसकी परास, उसकी रेंज कितनी होती है? जीरो से छत्तीस, जीरो से चालीस, जीरो से अड़तालीस या जीरो से बयालीस। तो ये होती है जीरो से छत्तीस, विकल्प नंबर एक।
एस डब्ल्यू जी भी हम जिसको कहते हैं स्टैंडर्ड वायर गेज, इसमें आपने स्टैंडर्ड वायर गेज देखा ही होगा। स्टैंडर्ड वायर गेज में जो सीमा मतलब जो पैमाने, अगर हमने मतलब ये पैमाना आपने कई बार देखा होगा, बारह इंची पैमाना आपने पढ़ा होगा ये ऐसे करके, मतलब उसकी अगर परास पूछ ली जाए तो कितनी होती है, जीरो से बारह तक। ठीक उसी प्रकार एस डब्ल्यू जी की जो पारास जो रेंज होती है वो होती है जीरो से लेकर छत्तीस तक, मतलब उस पर जीरो से छत्तीस तक की संख्याएं या नंबर अंकित होंगे, सिर्फ उससे अधिक नंबर अंकित नहीं होंगे। अगला प्रश्न है UPPCL दो हज़ार उन्नीस चौबीस जनवरी की फर्स्ट शिफ्ट में ये प्रश्न पूछा गया था, नेमा का पूर्ण रूप क्या है, नेमा का फुल फॉर्म क्या है? National electrical manufacture association, national electronics module association, national electrical and electronics management association या नेशनल इलेक्ट्रॉनिक्स मैनेजमेंट एसोसिएशन। ठीक है, तो इस प्रश्न का उत्तर देने के लिए हम आपको देते हैं तीन सेकंड, आपको बताना है सभी। अगर जो तुक्का से लगाएंगे वो भैया कोई भी लगा सकते हैं, लेकिन इसको आप याद कर लेंगे और ये गलत नहीं होगा। पिछली बार दो हज़ार छः छः सौ आठ वाली वैकेंसी में तो नहीं आया था ये, हो सकता है इस वैकेंसी में पूछ लिया जाए। तो इसका पूरा नाम होता है नेशनल इलेक्ट्रिकल मैन्युफैक्चरर एसोसिएशन। ठीक है, नेशनल इलेक्ट्रिकल मैन्युफैक्चरर्स एसोसिएशन। अगला प्रश्न है उनसठ नंबर प्रश्न, क्लीट वायरिंग में जो खांचे प्रयोग होते हैं, वायरिंग का प्रकार होता है एक प्रकार का क्लीट वायरिंग, उसमें खांचे या कहें तो गिट्टियां जो प्रयोग होती हैं वो किसकी बनी होती हैं, तो वो बनी होती हैं पोर्सलेन की। देखो लोहा, स्टील और ग्लास इन चीज़ों की बनी नहीं होंगी क्योंकि ये तीनों चालक हैं। ठीक है, अगला प्रश्न है फर्श, जमीन और बिजली के स्विच बोर्ड की मानक ऊंचाई। आपके जहां आप कमरे में बैठकर पढ़ाई कर रहे हो या जिस कमरे में रहते हो उस कमरे में क्या होगा, देखो अगर ये फर्श मान लो, फर्श, फर्श, फर्श नहीं, फर्श या मतलब इसको ज़मीन मान लो, हम इसको ज़मीन मान लेते हैं इसको, और ज़मीन इतना ऊंचा कमरा होगा ऐसे मान के चल लेते हैं फॉर एन एग्जाम्पल। तो इसमें यहाँ पर कुछ बोर्ड लगा होगा, ठीक है, और ये पंखा मान लेते हैं, ज़्यादा अच्छी ड्राइंग नहीं है पंखा, ठीक है। तो इस पंखे को कंट्रोल करने के लिए यहाँ पर एक स्विच बोर्ड लगा होगा, इस स्विच बोर्ड की ऊंचाई पूछी गई है कि कितनी ऊंचाई पर होता है, तो ये होता है अड़तालीस इंच की ऊंचाई पर, मतलब लगभग एक फीट में बारह इंच होते हैं, चार फीट की ऊंचाई पर होता है, ठीक है। स्विच बोर्ड अगर पूछा जाए तो, और पंखा पूछा जाए तो अभी हमने बताया कितना होता है पंखा, इससे पहले जो क्वेश्चन था उसमें हमने आपको बताया था कि पंखा जमीन से कितनी ऊंचाई पर होता है, तो वो होता है टू पॉइंट सेवन फाइव, ठीक है। अब बासठ नंबर प्रश्न है, विद्युत चालकता का मात्रक क्या है। कई सारे सरल प्रश्न भी डालने पड़ते हैं भाई, और सरल नहीं है, जो प्रश्न आ जाए, जो एक नंबर दे जाए वो सब सरल और कठिन सब एक तरह ही प्रश्न होते हैं, ऐसे समझ लीजिए। तो विद्युत चालकता कंडक्टिविटी जिसको हम कहते हैं, इसका मात्रक होता है मोह, ओम प्रतिरोध का मात्रक होता है, वोल्ट वोल्टेज का मात्रक होता है, शक्ति पावर, पावर का मात्रक क्या है आपको बताना है कमेंट करके। अगला प्रश्न है, इलेक्ट्रॉन वोल्ट मात्रक है, इलेक्ट्रॉन वोल्ट किसका मात्रक है, विद्युत धारा का, विद्युत ऊर्जा का, प्रतिरोध का, इनमें से कोई नहीं। प्रतिरोध का मात्रक अभी हमने बताया ओम होता है, विद्युत धारा का मात्रक एम्पियर होता है, और जो इलेक्ट्रॉन वोल्ट मात्रक है वो इलेक्ट्रिकल विद्युत ऊर्जा का मात्रक है, ठीक है।
तो आज की क्लास यहीं पे समाप्त होती है। 62 प्रश्न हो चुके हैं हमारे, और कल हम इससे आगे शुरू करेंगे 63 नंबर प्रश्न से। अगर क्लास आपको पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहिएगा और देखते रहिएगा। यूं ही अपना प्यार बनाए रखिएगा। अगर आप कंटिन्यू रहेंगे तो हम भी कंटिन्यू रहेंगे। अगर आप ठीक ठाक संख्या में देखते रहेंगे, हमें लगेगा कि हमारी मेहनत सार्थक जा रही है। दुनिया में ऐसे लोग भी हैं जो रील के अतिरिक्त पढ़ने वाली वीडियो भी देखते हैं, तो हम इसी प्रकार चाहे कैसे भी समय निकालना पड़े आपके लिए वीडियो बनाते रहेंगे। और जहाँ जहाँ गलतियाँ हो रही हैं उसके लिए भी आप हमें कमेंट में बता देंगे कि आपकी सर इस चीज़ में गलती है या भैया इस चीज़ में गलती है। तो बाकी मिलेंगे कल अगली वीडियो में, और तब तक के लिए बने रहिए चैनल के साथ। जय हिंद, जय भारत, जय हिंद।